अनुराग ढांडा भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। हम मेहमानों का रुख करेंगे, लेकिन विश्लेषण के लिए पहले राजीव रंजन के पास आपको लिए चलते हैं। राजीव, ये जो ईडी सीबीआई की जांच चल रही है, अपोजिशन के जितने भी लीडर हैं उनके यहाँ पर रेड हो रही है, जांच हो रही है, अरेस्टिंग भी हो रही है, इन सबका 2024 पर असर क्या होगा? अब आबकारी नीति, दिल्ली आबकारी नीति मामले में पहले मनीष सिसोदिया, फिर बिजनेसमैन अरुण रामचंद्रन पिल्लई को गिरफ्तार कर लिया गया, अब केसीआर की बेटी को भी समन किया गया है, वो आज नहीं 11 तारीख को पेश हो रही हैं। उससे पहले के नाम भी लंबी लिस्ट है, संजय राउत हैं, झारखंड के सीएम हैं, तो इससे विपक्ष मजबूत होगा या फिर कमजोर होगा चौबीस में?
देखिए, सीबीआई और ईडी जो जांच एजेंसियां और जिस तरीके से विपक्ष के नेताओं की जांच कर रही हैं और लगातार उनकी टाइमिंग ऐसी है जिस समय छापे डालती हैं, सम्मन बुलाती हैं, उससे सिर्फ एक सवाल उठता है कि क्या यही सरकार अपने विपक्षियों को निशाने पर ले रही है और जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। तो बात यह है कि जो भी सत्ता पक्ष में रहा है केंद्र में आज तक, उसके ऊपर ये आरोप लगते ही रहे हैं और जो भी विपक्ष में रहा है वो ये आरोप लगाते रहा है। मैं बार बार कहता हूं कि आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर राजनाथ सिंह से लेकर अमित शाह से लेकर जितने भी आप बड़े नेता जो सत्ता पक्ष में हैं, आप अगर मेरा नहीं आप उनका बयान सुनना चाहें तो यूट्यूब पे जाके सीबीआई मिसयूज या सेंट्रल एजेंसीज मिसयूज और उनका नाम लिख दीजिए, आपको सबके बयान वीडियो में मिल जाएंगे। ठीक वही हालात इस समय भी है कि विपक्ष के सारे नेता ये आरोप लगा रहे हैं, यहाँ तक कि मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के बाद उन्होंने चिट्ठी भी लिखी कि ये सरकार दुरुपयोग कर रही है। अगर आप आंकड़ों पर जाएंगे तो हाल ही में एक रिपोर्ट छपी है जिसमें ये बताया गया कि केंद्र में मोदी सरकार आने के बाद पंचानवे फीसदी मामलों में पंचानवे फीसदी जो जांच इन जांच एजेंसियों की है वो विपक्षी नेताओं की है। अगर जैसा गौरव बता रहे थे, पिछली सरकार में ये साठ फीसदी का आंकड़ा था। तो भारतीय जनता पार्टी अभी देखिए कर्नाटक में एक छापे के दौरान आपने पूरे देश ने देखा आठ करोड़ से ज़्यादा रुपए भारतीय जनता पार्टी के एमएलए को मिले और उनको अग्रिम जमानत भी मिल गई। तो इस तरीके से, और मनीष सिसोदिया बीस तारीख तक न्यायिक हिरासत में भेज दिए गए। जब एक ही जब इस तरह की चीज़ें आती हैं तो प्राइमा फेसी लगता है कि ये सत्ता का दुरुपयोग हो रहा है। लेकिन सवाल इससे अलग अगर दूसरा देखा जाए तो अगर झारखंड के मुख्यमंत्री पर की जांच हो रही है, आरोप है, तो उन्होंने मुख्यमंत्री रहते हुए खदान अपने नाम कराई है कागज पर, तो ये तो ये उन्होंने किया क्या, इसके लिए जांच नहीं होनी चाहिए? दूसरी बात, मनीष सिसोदिया के ऊपर ये आरोप उनके ही दिल्ली सरकार के एक अधिकारी ने लगाया कि 140 करोड़ रुपए या 144 करोड़ रुपए का राजस्व का नुकसान है। दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी कहती है कि नहीं, नई शराब की पॉलिसी से उनको फायदा हुआ है। लेकिन कुल मिला के ये तो सियासत है। भारतीय जनता पार्टी ने विरोध प्रदर्शन शुरू किया, एलजी ने, आपको पता है कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस जिस जो जो आरोप लगाए उन उन आरोपों पर एलजी ने जांच की सिफारिश कर दी, सीबीआई जांच की सिफारिश कर दी। तो अब एलजी ने सीबीआई जांच की सिफारिश की, वो जांच हो रही है। अब जांच में क्या सही चार्जशीट में क्या आएगा क्या नहीं आएगा, आपको मालूम है टू जी घोटाले का हश्र क्या हुआ। हालांकि सरकार उस समय जिसकी थी उसी ने आदेश किया था, लेकिन टू जी घोटाला पूरा देश में भ्रष्टाचार का इतना बड़ा आ, मामला खड़ा हुआ, उसका क्या हुआ? कॉमनवेल्थ घोटाले को केजरीवाल ने कितना बड़ा खड़ा किया था, उसका क्या हुआ? तो इस तरीके से घोटालों की बात करना, नेताओं को अंदर डालना और उसके बाद चार्जशीट पता चले, सही चीज़ सामने आए, तथ्य सामने आए तो पता चले कि मनीष सिसोदिया की बातों में दम है नहीं है। लेकिन दिल्ली को, दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी को शराब घोटाले को उठा करके और उसका खूब प्रचार करके राजनीतिक फायदा जरूर मिला है, क्योंकि एमसीडी में 15 साल राज करने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी 104 सीटें पाने में कामयाब हुई है। तो इसका मतलब, हालांकि वो हार गए, लेकिन तब भी इतनी सीटों की कल्पना भारतीय जनता पार्टी के नेता भी नहीं कर रहे थे, लेकिन वो शराब घोटाले का जो मामला उन्होंने उठाया था उसका फायदा उनको लगा कि मिला है। अभी इतना ही नहीं है, कैलाश गहलोत जो कि वित्त मंत्री है और ये वाला दिल्ली सरकार का बजट पेश करेंगे, उनके खिलाफ भी आरोप है, उनके खिलाफ भी जांच की सिफारिश है। अब तीसरे बड़े नेता कैलाश गहलोत हैं, तो ये सवाल उठेगा कि दिल्ली जो कि लगातार भारतीय जनता पार्टी को आम आदमी पार्टी हरा रही है, तो उसके ही नेता और मंत्रियों पर इतनी निगहबान क्यों है? लेकिन सवाल दूसरा भी है कि क्या जांच एजेंसियों के दुरुपयोग के नाम पर अगर भ्रष्टाचार की शिकायतें विपक्षी दलों की सरकारों पर लग रही हैं तो ये जांच एजेंसियों में ताले लगा दिए जाएं, वो जांच का काम नहीं करेंगी क्या? बात सिर्फ इतनी है कि सच सामने आइए, आना चाहिए कि कौन सही है और कौन गलत।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.